जहिन साथ यमाश्कार ट्रपल सी की इस क्लास में आज हम डिस्कस करेंगे शाथ फरवरी 2021 को ट्रपल सी एक्जाम में पूछे गए आति महात्मुन प्रश्णों को और इन कुश्टन्स को हमारे पास चेंड किया है दिलीब जी ने जो हमारे इंस्ट्यूट निवेक्शल कंप्यूटर से बिलोंग करते हैं सबसे पहले इन सभी लोग को बहुत बहुत धन्यवाद दोश्टों एक्जाम के बाद आप भी कुष्टन्स हमें जरूर दन करेगा वोकि सभी के एक जैसे कुष्टन्स नहीं आते हैं एक ही एक्जाम नेशन के सभी सेंटर्स की बच्चों के कुष्टन्स अलग-अलग होते ह हैं इसलिए आपके एक्जाम में जो कुष्टन्स आये रहे हों आप उन्हें हमारे पास ज़रू भीचेगा साती साथ एक्जाम से पहले ट्रपल सी की ग्यारा सो प्रश्णों की माहामरातन क्लास को ज़र देखेगा वोकि एक्जाम के बाद इस्ट्रेंट से यही रिभ्यू की लिंक दिये है जिने भी पीडियाप के आवशकता है वहां से डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं तो टाइंग वेश्ट न करते हुई चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास यही है अभैक्सल की क्लास लेट्स बिगिन इन दिस टॉपिक पहला कुष्टिन आपका 200 रुपए की नोट का कलर स्टोन ग्रे होता है ट्रू या फाल्स ट्रू एन फाल्स की क्विश्टन्स भी आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट हैं एक्जाम में ज़्यादा कुष्टन्स ट्रू एन फाल्स के नहीं आ रहे हैं लेकिन फिर भी जो क कुष्टन्स आ रहे हैं काफी अच्छे हैं तो 200 रुपए की नोट का कलर स्टोन ग्रे नहीं होता है और फिर फाल्स ट्रू एन फाल्स में एक चीज की साधानी आपको रखनी होती है कभी कभी फर्स्ट ऑप्शन में फाल्स लिखा होता है और सेकेंड में ट्रू तो आपको बी केरफुल देख के काम करना है कि फर्स्ट में ट्रू है और सेकेंड में अब नेक्स्ट सच भारत मिशन किस निगम से संबंदित है काफी इंपॉर्टेंट क्यूशन है आज एक्जा में पूछा गया था जो आपका सच भारत मिशन है जिसके अंतरगत पूरे भारत को हमे यह हमें करना भी चाहिए तो यह किस निगम से संबंदित है तो इसका राइट अंस होगा मुनिसिपल ठीक है ओप्सन फर्स्ट इस राइट अब नेक्स्ट विंडोस टेंड मिन्स जो चौशट बिट का विंडोस टेंड कंप्यूटर है उसके लिए मैक्समम रैम का आकार क् एक होता है विंडोस 10 विंडोस 10 है क्या आपका ऑपरेटिंग सिस्टम के एक वर्जन है ट्रेपल सी एक साम में कुशन पूछा आता है कि विंडोस का लेटेस्ट वर्जन कौन सा है तो विंडोस ऑपरेटिंग सिस्टम का लेटेस्ट वर्जन है विंडोस 10 और विंडोस क्य दो चीजे वो थी एक 32 बिट का होता है एक 64 बिट का होता है तो अगर Windows 10 64 बिट की बात करेगा तो आपका right answer होगा 128 GB लेकिन अगर कहेगा Windows 10 Pro जाद रखीएगा दोनों चीजे पूछ सकता है Windows 10 Pro और 64 बिट में अगर कहेगा तब वहाँ पर आप 2 TB पर टिक करेंगे ठीक है इस पर टिक करेंगे कब जब Windows 10 Pro होगा ठीक है तो यहाँ पर इसका right answer कितना हो जाएगा 128 GB अब next प्रारम मीनू खोलने के लिए किस किनजी का उप्योग किया जाता है प्रारम मीनू का मतलब है इस्टार्ट मीनू को ओप्योग करने के लिए हम किस की का उप्योग करते है तो right answer होगा इसका option first start मीनू ठीक है simple suggestion है जब आप keyboard से start मीनू करेंगे sorry यहाँ पर start की जगा होना चाहिए था window है ना मीनू की रूप में start है यह दोनों हो जाएगा आपका अब next spam mail inbox में श्रंगरहित होती है means आपके email में जो spam mail होती है वो क्या inbox में श्रंगरहित होती है तो आपका बिलकुल false है क्योंकि जो भी mail spam के अंतरगत है means जो अंचाही mail है आप question के जब में पूछ लेता है कि अंचाही email को क्या कहते है तो spam mail कहते है तो वहाँ spam box में जाकर store हो जाती है mail box में वो नहीं रहती है अब next इंटरनेट से जुड़े अने computer से एक file तक पहुँचने के लिए क्या उप्योग किया जाएगा काफी important question है तो इंटरनेट से जुड़े अने computer से एक file तक पहुचने के लिए हम FTP का उप्योग करते है option third is right अब CCC exam में इन सभी का full form भी पूछा आता है तो FTP का full form होता है file transfer protocol वहीं पर अगर HTTP का full form पूछता है तो hypertext transfer protocol होता है HTTP का full form अब next which OS uses GUI कौन सा operating system GUI का उप्योग करता है OS का full form भी पूछ लेता है कभी कभी CCC में तो operating system होता है और GUI का full form होता है graphical user interface ठीक है तो कौन सा operating system graphical user interface का उप्योग करता है means उस पर आधारित है बताईए देखिए जो आपका DOS है DOS तो आपका single user operating system है और CUI पर आधारित है means वो command पर आधारित है जबकि Linux और Unix ये आपके GUI पर आधारित है तो right answer क्या होगा इसका option fourth B and C दोनों अब next JPEZ GIF की तुलना में अधिक संकुचित और उच्च गुनवत्ता वाला है सबस्वेल आप ये जान लीजे कि JPEG और GIF है क्या तो ये दोनों आपके image के format होते हैं image के कई सारे format होते हैं जैसे कि आपका JPEZ है PNG है GIF है TIF है है ना ऐसे कई सारे format होते हैं तो ये कथन बिल्कुल सही है जो JPEZ होता है वो GIF की तुलना में high quality वाला होता है और अधिक कंप्रेश भी किया जा सकता है अब next company में कर्मचारी काम करने के बाद अपने computer को बंद करते हैं इससे क्या शुधार होगा Minsk नियम होता है कि company में कर्मचारी का जब कारिक खतम हो जाता है Minsk साम को जब office cover complete हो जाता है तो अपने computer को बंद कर देते हैं इससे क्या शुधार होगा Minsk क्या बहतर होगी तो देखिए कोई भी चीज है जब तक काम है आप उपयोग करें और काम खतम होने के बाद उसको बंद करने से आपकी जो सुरक्षा है वो बहतर रहती है तो इसका right answer क्या होगा option second सुरक्षा अब next computer में शौंग चलना क्या है मेंस अगर computer में कोई शौंग चलना है मेंस कोई गाना बज रहा है है ना वैसे कि आप सब चला के मस्त रहते हैं वैसे कोई सौंग बज रहा है तो ये किसका example है input, output, hardware या फिर shaft, दोस्तों input क्या होता है जो भी data या सूचना computer में प्रविष्ट के जाती है उसे बोलते हम input और output क्या होता है processing के बाद जो हमें परणा मिलता है वह कहलाता है output जैसे सौंग का चलना output है video का चलना output है मेंस वहाँ से song चलेगा तो हमें शुनाई दे रहा है means वह processing के बाद एक परणा मिलता है उसे हम कहते हैं क्या output तो computer में song का चलना आपका output कहलाएगा अब next अर्थपूर्ण data का शंगरह कहा जाता है means अर्थपूर्ण data के शंगरह को क्या कहते हैं काफी important question है और new questions है थोड़ा simple सा भी है तो इसका right answer होगा दोश्तों information इसे हम information के नाम से जानते हैं अब next minimum zoom percentage of calc Libre office calc में minimum zoom कितना होता है Libre office से triple six exam में काफी questions पूच्छा आते हैं इसलिए मैंने Libre office की 100 प्रश्णों की अलग से मायातन क्लास कराई है पूच्छा आते हैं उन से भी questions का collection दिया गया है वीडियो की नीचे link है वहाँ से आप उशे देख सकते हैं बाकि अगर triple C महामराथन को आप देख लेंगे तो बाकि अधर चीजों की ज़वत आपको नहीं पड़ेगी यहाँ पर zoom कर लेते हैं देखिए स्टैटस वार में हमें मिलता है जूमिंग का option यहाँ से जूम को कम और ज्यादा कर सकते हैं अभी यह highest है तो highest कितना होता है 400% होता है यहाँ से आप एक चीज़ को clear कर सकते हैं अगर पूच्छा एक्जाम में कि यहाँ से आप इसे कम कर देंगे तो आप देख सकते हैं 20% मिनमम होता है तो याद रखेगा लिब्र आफिश के यहाँ पर पूच्छा है तो 20 इसका right answer हो जाएगा अब next shift के शंबंध में कथन सही है means shift के शंबंध में कौन सा कथन सही है started function from 1977 क्या shift का जो program है वो 1977 में शुरू हुआ यहाँ एक non-portorial unit है means इससे कोई भी profit नहीं होता है मतलब non-profit जो खुद का कोई फायदा नहीं लेता है is for financial data sharing इसका भी यो financial data को share करने के लिए किया जाता है या फिर all of above तो इसका right answer होगा option d all of above ठीक है क्योंकि यह सारे conditions उसके लिए शही है अब एक next version देखते है windows 10 में search option कहाँ पर होता है बताईए तो windows 10 में जो search bar होता है वो आपकी जो task bar उसमें left side भी पाया जाता है जो आपकी start minus के just toggle में आपको search bar मिलता है तो इसका right answer क्या होगा left ठीक है जब second chapter पढ़ा था operating system तो वहाँ पर इन सभी चीजों के बारे मैंने आपको बताया है अब next असी port पर संचालित होने वाला protocol कौन सा है यह question काफी important है ध्यान से समझेगा 80 port जो है यह एक normal आपका standard protocol होता है जिस पर आपके TCP, IP भी work करता है और HTTP भी करता है मेंस यह web server का सबश्रीफ पसंदीदा port नमबर होता है 80 है ना तो यहाँ पर option में देखे TCP नहीं दिया गया है यहाँ पर HTTP दिया गया है अगर HTTP और TCP दोनों होगा तो वहाँ पर एक option दिया होगा A and B दोनो या फिर B and C दोनों जैसा भी होगा वो दिया होगा है ना तो यहाँ पर पूछा है कि 80 port पर संचार्ज सुनावार प्रोटोकॉल कौन सा है तो HTTP होता है अब इनके full form जान लीजे FTP का मैंने आपको बताया File Transfer Protocol SMTP का full form होता है Simple Mail Transfer Protocol अब इनसे संबन्दित AAA exam में काफे questions पूछा आते हैं जैसे कि एक प्रशन यहाँ पूछा आता है कि mail भेजने के लिए किस protocol का उप्योग करते हैं तो SMTP का उप्योग करते हैं mail को भेजने के लिए HTTP का full form Hyper Text Transfer Protocol होता है वहीं पर HTTPS का full form Hyper Text Transfer Protocol सिक्योर होता है CCC exam में present time पर एक question यह पूछा आ रहा है कि HTTP में TT क्या present करता है कल भी exam में आया था HTTP में TT क्या present करता है तो TT क्या करता है Text Transfer को present करता है तो कई बार CCC में ऐशे ही देता है कि पूरा full form ना पूछ कर किसी एक word या दो word का पूछ लेता है और उसमें आप Confuse रहते हैं तो शही से full form को आप याद रखिएगा ठीक है तो in points को आप note कर लीजेगा जब भी आप videos देखिए साथ में एक notebook और pen जवर रखिए ताकि जो points मैं लग से बताता हूँ उनको आप note कर सकें अब next UPI जिसका प्रियोग रुपए को भेजने के लिए करता है वहां किस से सम्मंदित है अब यहाँ पर देखें तो देखिए RBI, SBI और YONU और SBI यहाँ पर SBI दो बार है यहाँ पर change कर देते हैं इंटराम कर देते हैं NPCI तो बताईए UPI का मतलब क्या होता Unified Payment Interface आगर यहाँ पर देखें तो RBI, SBI यह दोनों बैंके हैं YONU SBI, SBI का एक एप है तो NPCI जो आपका सम्मंदित है वो, स्वरी UPI आपका NPCI से सम्मंदित है योगि UPI को लांच किस ने किया था NPCI ने बाकि बैंक तो सारी यूज करती है है ना, जो भी इंटरनेट बैंकिंग की शुवधा देता है, वो NPCI के द्वारा जो UPI है उसकी शुवधा तो देता ही देता है, है ना, चाहे वो PNB हो, SPI हो, BOB हो कोई भी बैंक हो, आप UPI के द्वारा पेमिंट आशाने से कर सकते हैं NPCI का फुल फॉर्म भी ट्रबल से ही सामें काफी पूछ लेता है तो NPCI का फुल फॉर्म होता है National Payment Corporation of India SBI का फुल फॉर्म, State Bank of India और RBI का फुल फॉर्म, Reserve Bank of India होता है, अब next देखे, प्रॉपरिटी शॉप्टर क्या होते हैं, एक्जाम में काफी पूछा आता है, दो प्रकार के मोखेता है, इस काटेगरी में शाफ्टर होते हैं, एक होता है Open Source और दूसरा होता है Close Source Open Source अप्टर का मतलब वह शाफ्टर जो बेलकुल Free of Cast होते हैं, अर्थात जिनका उप्योग करने के लिए हमें किसी प्रकार की कोई भी पेमेंट नहीं करने पड़ती है इसके साथ में हमें Source Code मिलता है अगर हमें Computer Programming का Knowledge है, तो उस Source Code में हम Changing करके, आसानी से उसे अपने अनुरूप बना शकते हैं और अगर आपको Source Code की Knowledge नहीं है, तो उसके लिए हमारा दूसरा चनल है जिसके लिंक मैंने वीडियो के नीचे दे रखी है वहां से आप Programming भी शेक शकते हैं और दूसरा जो साफ्टर होता है वो Close Source होता है Close Source का मतलब बंद सुरूट साफ्टर अर्थात जिनका उप्योग करने के लिए हमें License की आवशकता पड़ती है है ना, License के माध्यमशे ही हम उसका उप्योग कर सकते हैं उसके लिए Company को Payment देना पड़ता है और उसके साथ में कोई भी Source Code नहीं मिलता है वह कहलाते है Close Source After, अब Next Margin और Paragraph के शुरुवात के बीच के इस्थान को क्या कहते है Means जो Margin होता है और Paragraph के शुरुवात के जो बीच में इस्थान होता है उसे हम बोलते हैं Indentation Option D is right काफी Important Question है आपका अब Next Banking छेत्र में अधिक संक्या में चेकों के तेज निश्थारण के लिए निमलिखित में शे कौन सा प्रयोगत होता है बताईए तो Banking के छेत्र में अधिक संक्या में चेकों के तेज निश्थारण के लिए उप्योग कौन सा किया जाता है बताईए Barcode Reader, OCR, MICR या फिर OMA तो इसका राइट रांसरोगा Option 3 MICR का उप्योग किया जाता है अब Next Instagram के Founder कौन है बताई Instagram किसे संबंदित है तो Facebook से संबंदित है और Instagram का उप्योग क्यों करते हैं तो अधिकतर हम फोटो और वीडियो को शेर करने के लिए Instagram का उप्योग करते हैं इंस्टाग्राम के Founder पूछा गया है तो इसका राइट नाम सरो जाएगा इसमें इन दोनों लोगों ने मिलकर Instagram का निर्माल किया था मुख्य ताहर केविन सिश्टाउम का नाम ही आता है यह उसमें प्रथम थे तो यह थे आज के अति महात्पुन प्रश्न शब्शाइब कर दीजिएगा साथी बगल में जो बैल आइकन है उसे भी प्रश कर दिएगा ताकि कुछ नया पके इस परिवार में तो वह पकवान आपके पास भी पहुँचे थैंक्स पर वाचिंग मैं वीडियो फिर मिलते हैं नस पास में तब तक के लिए बाइ-बाइ